असलाम लेकम आज हम Android Studio के अंदर अपनी अप्लिकेशन का फ्रेंट अंड डिजाइन करना सिखेंगे सबसे पहले मैं Adobe XD को उपन करता हूँ यहाँ पर यह दो स्क्रीन मैंने डिजाइन की है पहली स्क्रीन लोगिन है लोगिन के लिए यूज होगी और दूसरी स्क्रीन साइन अप के लिए यूज होगी तो यहाँ पर कुछ टेक्स व्यूज अडिट टेक्स और बटन लगे होगे तो इसी तरह के डिजाइन हम Android Studio के अंदर बनाएंगे तो सबसे पहले Android Studio उपन कर लेते है यहाँ पर लास्ट टाइम जो मैंने आपको Android एप्लिकेशन का जो प्रोजेक्ट का स्ट्रक्चर है वो शो किया था जिसमें एप और ग्रेडल को हमने फर्दर डीकंपोज करके देखा था कि इनके अंदर क्या क्या चीज़़े मुदूद होती है तो यहाँ पर मैं इनको क्लोज करूँ और सबसे पहले Java को अपन करूँ और यहां से सौरी यहां से मेन एक्टिटी को अपन करूँ तो यहाँ पर हमें हमारी एक्टिटी का Java वाला कोड मिल गया है और अगर मैं यहां पर Control होल्ड करके रखूंगा तो यहां से हमें इसका जो है डिजाइन मिल जाता है तो सबसे पहले तो ये Hello World को रिमूव करते हैं यहां से और यहां पे अगर आप देखें मैं थोड़ा सा इसको इस सरफ ले जाता हूँ और थोड़ा से इधर से भी इस सरफ बलके मैं इस सरफ करता हूँ इसको नीचे ले जाता हूँ चले अब यहां पे अगर आप देखें शुरू में तो यह Constraint Layout लगा हुआ है Layout क्या होता है Android के अंदर Layout एक्चुली यह यहां से लेकर यहां तक और इधर से यहां तक मतलब यह यह पूरा एक container है जिसके अंदर हम चीज़ों को adjust करते हैं तो Layout के बगार चीज़ें adjust नहीं हो सकती है Android के अंदर तो Parent जो application का Parent कहलें के Tag होगा जब हम XML में design करेंगे तो Parent Tag में हम Layout का Tag यूजज़ करेंगे तो अभी for the time being मैं Relative Layout यूज़ करता हूँ Constraint नहीं यूज़ करता तो Relative Layout क्या होता है यह इसके बारे में हम आगे further देखेंगे और यहां से अब simply अपने Relative Tag को close कर देना है तो it means कि यह हमारा root Tag है इसके अंदर हम चीज़ों को place करेंगे तो सबसे पहले हम अपना XG का डिजाइन देख लेते हैं इसमें सबसे पहले यह Welcome लिखा हुआ है यह TextView है और नीचे भी एक TextView है जिसमें लिखा हुआ है Sign In To Continue तो यह हम यहां बनाते हैं तो सबसे पहले हम लगाते है TextView और इस TextView की जो Width है मतलब Width के बारे में मैं बताता हूँ Wrap Content रख लगते हैं और Height भी Wrap Content तो Wrap Content का मतलब यह होता है जितना इसके अंदर Text लिखेंगे उतने लिहाद से इसकी Height और Width अर्जेस्ट हो जागी Suppose मैं लिखता हूँ Hello तो अगर मैं इसको Sorry इसमें Text का Tag लगा लगा हूँ यहाँ पर मैं लिखता हूँ Hello तो अब यह देखें जैसे जैसे मैं अगर लिखेंगा Hello वर्ड तो वो Text की जो Width है वो Increase हो रही है अगर मैं यहाँ पर कफी ज्यादा लिख दूँ तो यह देखेगा अभी मैंने छोड़ा है तो अब यह क्या हो है अब जो Height है वो भी Adjust हो रही है तो इसी तरह यह Height और Width जो है वो बढ़ रही है तो It Means कि यह जो Text है उसके Content के लिहाँ से है तो Just यहाँ पर हम लिखते हैं Welcome और इसके बाद इसका थोड़ा सा Text Size इंक्रीज कर देते हैं Text Size इसको इंक्रीज करके हम लिख देते हैं 20 Spaces यह जब भी हमने Text का Size लिखना है उसके साथ Space SP लगाना है और जब भी Height और Width की बात होगी लाइक इसका Margin अभी हम उपर से थोड़ा सा Margin इसको इस तरह से Top से Margin देते हैं तो Top Margin लिख देते हैं असलमें Tag होता है Margin Top तो Margin Top अब मैं इधर उपर से इसको देता हूँ 60 dp अब यह लिखें जब भी आपने जो Width या Height है या Margin Top है या Margin Bottom है या Right है जो भी है इसके साथ आपने dp लिखना है लेकिन जब भी आप Text के Size की बात करेंगे वह Spaces में हम Add करेंगे सो यहां पर हम Margin Left भी देते हैं Margin Left ऐसे लिखे देंगे वह खुदी अगर आप गलत भी लिखेंगे तो वह खुदी आपको हिंट में Show कर देगा सो यहां से हम 10 dp इसको देते है Margin और इसका जो Text Color है इसको भी Change कर लेते है टेक्स कलर को हम कह देते हैं Hash 123456 यह Black के लिए यूज़ होता है अब इसका Text का Style जो है वह भी Change कर सकते है अब यह ज़स्ट आप देख लें के यह जो भी टैग होता है Android के बाद वह वाला टैग यूज़ हो जाता है तो ऐसे ही यह सारी जो चीज़ें वो चलती है तो यहां पर यह हिंट में दे रहा है यहां पर आप Margin Left की बज़ाए इसको Margin End भी दे सकते हैं या इसको Margin Top की बज़ाए यह जो Welcome लिखा हुआ है यह इस पर यह हिंट इस वए से दे रहा है यह यह चाह रहा है कि इसको आप Source Source में लिखें तो String Source के बारे मैं मैंने लास टाम बोला था कि आप वैलियू में जाए और यहां पर स्ट्रिंग में देखें तो यहां पर कर लिखा हुआ तो यहां पर आपर एक नई स्ट्रिंग कर लिते हैं string और इसका नाम रख देते हैं welcome जो मर्जी आप नाम रख दें str welcome रख दें ठीक है जी और इसके नदर इसका इसकी value भी लिख दें like यह welcome मैंने लिख दिया अब मैं इसको call करना चाहता हूँ किस पे इस main activity पे तो मैं just यहां पे address पास करूँगा उसका उस पास का at the rate string जैसे मैं string लिखूंगा slash अब यह लिखें यह मुझे नीचे option में दे रहा है जैसे मैं w लिखा मैंने तो यह उसने welcome दे दिये अब लिखा welcome ही किया है लेकिन अब वह जो आपको warning मेरी थी वह नहीं आ रही क्योंकि हमने इसको as a path set कर दिये अब इसका benefit सबसे ज्यादा यह है कि अगर suppose हमने कहीं और भी welcome लिखना होगा तो just हम इस path को देंगे तो welcome खुद बखुद ही लिखा जाएगा so इसको इसको इसकी भी अगर कोई warning आ रही है तो इसके लिए हम क्या करेंगे यह इसने margin start दे रिए कि start से इतना margin so margin start use कर लें margin left use कर लें same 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 ही काम दोनों करेंग margin start के साथ यह क्यों नहीं दे रहा है इसको चाहिए तर देना है अच्छा यह कह रहा है कि यह दोनों tag use करें margin left भी और margin start भी ठीक है चले अब यह देखे है हमारा यह welcome लिखा आ गया है अब इसके नीचे हमने लिखना था sign in to continue तो मैं just इसी को copy करता हूं और इसके नीचे मैं करता हूं paste कर देता हूं तो अब यह बिलकुल उसी के उपर आ गया तो मैं top margin में थोड़ा सा margin और दे देता हूं margin top को मैं दे देता हूं जी 60 की बजाए 80 कर देते हैं जी तो इसका जो इसका जो size था उसको हम यहां से stack को remove कर देते हैं जो इसका by default size होता है और इसमें जो इस को और इसका जो textile bold है इसको भी हम बिल्कुल regular रख लेते हैं और मैं इस पर click करता हूं अब यह रखें इसका welcome आ गया अब इसको 80 के विजाए 90 कर देते हैं और अब यह इसको हम यहां पे एक और string define कर लेते हैं control C करें इसी पूरी line को और नीचे जागे control भी कर देते हैं तो sign in to or underscore continue के लिए हम सिर्फ count लिख देते हैं तो यहां पर हम लिख देते हैं sign in to continue sign in to continue अब इस इस path को हम वहां पर use कर लेंगे तो यहां पर अगर आप देखें तो मैंने क्या किया है जैसे मैंने path लिख है तो वो पूरा का पूरा text यहां पर get हो गया तो sign in to continue so अब अगर आप देखें तो इसमें कुछ गड़बड़ है नहीं मेरे खाल में वैसे ही है अब चले प्रपैडिंग का मैं आगया आपको और एक और टैग में बता जूँगा अभी जस्ट हम क्या करते हैं अब हम जस्ट देखते हैं कि नीचे हमने उदर xd में क्या लगाया था तो xd में नीचे हमने ये text box लगाया वाज इसको हम android में edit text बोलते हैं तो हम edit text का tag लगाते हैं और edit text के tag में हम क्या करेंगे हम यहां पे इसकी width देंगे तो इसकी width जो अब rap content आपको समझ आ गया था अब match parent बताता हूँ match parent का मतलब है यह है कि यह जो parent width है यहां से लेकर यहां तक इतनी width से इसको मिल जाएगी तो हम क्या लगाएंगे match parent लगा देते हैं और match parent के बाद हम क्या करते हैं height इसकी rap content कि जितना content अब तो नहीं height अब हमने इसको margin top दे दिये तो यह तकरीबन यहां पर आ गया है it means कि हमें इसको top का margin 100 देना पड़ेगा ताकि इसके नीचे आ जाए बलके अब हम इसको 150 दे रहते हैं ताकि काफी नीचे यह आ जाए तो अब एक और बात कि हमने इसके अंदर कुछ लिखना भी है तो हम इ यूजर नेम के लिए हम यूजर नेम के लिए हम यूज कर रहे हैं so अब यह हिंट ना इसमें नॉर्मली शोर नहीं होता लेकिन जब आप Android अप्लिकेशन को रन करेंगे दन यह शोर हो जाता है so अगर यह भी इसको भी हम उसमें ही लिखने जाके तो ज्यादा बेतर रहेग और यहां पर वही वाली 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 पेस्ट कर देते हैं और अगर मैं जाओं दुबारा इसी पर और यहां पर एड़ दर रेट श्ट्रिंग slash hint और यह hint को मैंने वहां से पास कर दिये अब हमने करना क्या है अब हमने इसके लावा अब क्या करना है अब हमने इसका वो background वो गगरा शट करना है उससे पहले हम margin left और right दे देते हैं तो margin left margin left हम दे देते हैं इसको 30 dp इदर से 30 और right से भी अब right लिखेंगे तो साथ ही वो खुद ही आजाएगा margin right कहीं न कहीं यहां पर margin right 30 dp आगया अब हमने एक और काम करना है अब हमने यह करना है कि इसके जो background है इसके उपर वो gray color की कोई line आजाए तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा वो इस तरह simply नहीं आएगी उसके अगर मैं इसमें यह चीज़ लिखूं देन देखते हैं कि क्या होता है I don't think so कि इससे कोई खास फरक बड़ा है चले बेरहाल अब हमने करना क्या है अब हमने यहां पर इसका background set करना है जैसा कि हमें यहां पर नज़र आ रहा था यह gray अरिया तो उसके लिए हम क्या करते हैं हम अपना एक background बनाते हैं तो मैंने last time बोला था कि drawable के अंदर हम जो हैं चीज़ें place करते हैं जो चीज़ें हमने यहां पर shapes और बनाने होती है तो हम एक simple सी shape बनाते हैं मैं अभी आपको दिखाता हूं ज़रा किस तरह से हम background को adjust कर सकते हैं तो यहां से आपने drawable में जाके new में जाना है और यहां से drawable resource file drawable resource file में जाके हमने लिखना है custom underscore bg underscore edit underscore text तो यह custom bg या आप simply custom underscore shape लिख लें ताके हम दो जगा पर यह use कर लें so बल्के दोनों के लिए लदा लदा करेंगे underscore edit underscore text ओके यहां से अपने shape select करना है यह आ गया shape और just click कर देना है तो यहां पर हमें एक हमारे यहां इदर XML की एक file बन जाएगी जिसका नाम हमने रखती है custom underscore edit underscore text तो यहां पर हम लगाएंगे stroke stroke होता है आप stroke इस वह से लगाते हैं ताके मैं आप बता देता हूँ stroke में क्या लिखेंगे अंडॉयड कॉलर अंडॉयड underscore color color में हम c2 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 तो यह color जो होता है यह gray type color होता है और इसके अलावा हम क्या करेंगे हम इसमें corner radius भी देंगे तो corners और इसके अंदर हम इसका radius define कर देते हैं अगर मैं color change कर देता ना तो आपको अच्छे तरीके से नजर आए जाता है लाइक 4 times 0 okay कोई बात नहीं अभी अगर नहीं आ रहा तो मैं आप बता जूँगा कैसे आएगा ff4 times 0 okay corner के अंदर हम इसका radius देते है radius हम दे रहते है 10 dp और अगर मैं इसको solid कर दूँ इसका color define कर दूँ यहां पे color is equal to hash 6 times f white के लिए होता है 1 2 3 4 5 6 6 के लिए white आए गया है चलें अब हमने next work क्या करना है अब हमने यह करना है इसको दोबरा होई c2 c2 और c2 ग्रेई कर देते हैं corners को तो यह corners शो नहीं हो रहे लेकिन वहां पे जब हम एप को run करेंगे तब यह शो हो जाएंगे बाद उकाते ऐसी issues भी आते हैं अब हमने इसका background set करना है तो इंड्रॉइड को रन बैगराउंड टैग है तो आ जाएगा अब हमने इसका पादेना at the rate drawable और drawable में हमारे पास यह देखें दूसरे नमर प बाती हाइड को करम 55 dp करें यह देखें अब यह बढ़ गी है वह असल में custom उदर से पिक किया उस वज़ा से इसने कोई issue create किया आपके सो अभी हम इस देन करते हैं हम इसको रेने देते हैं stroke करने को हम यहां पे इसका colour जो है रवो Define कर दे यहां पर मैंने xd में एक color define किया था इसको यहां से मैं edit करता हूं और यह color मैं उठा लेता हूं यह color मैं दे देता हूं background पर यह देखिएगा अभी यह इसका जो है ना वो कमाल जाहर हो जाएगा अब आ गया अब यह यह मैंने क्यों दिया है मैंने सिर्फ आपको एक चीज़ दिखा यूज़ करेंगे padding तो padding और margin में क्या फरक है मैं यह भी बिलता देता हूं अभी हम इसमें यूज़ करते हैं suppose five dp use कर ले तो अगर आप देखेंगे तो अब यह username थोड़ा सा इस सरफ चला गया अगर आप इसको seven कर देंगे तो और अच्छा हो जाएगा तो यह देखिए अ आपने margin देना है तो आप margin का tag यूज़ करें यह है जी इसका difference लें जी यह हमारा एक edit text बन गया so अब हम दोबरा वो चलते हैं उसके उपर इसका text का जो text box का color है ना वो change करते हैं control z कर देते हैं और control z करके ना काफी चीज़ें जो हमने miss की थी यह दोबरा हमने वो इसी पर ले आए तो अब यह हमारा एक लग गया text box जी अब इस तरह का हमें एक और यह प्रॉपली आपको नजर आ रहा है अब हमें इसी तरह की go text box बनाएगी तो just हम क्या करेंगे इसी को copy करते हैं और यहाँ paste कर देते हैं और paste करने के बार आप देखें यह वो text तो हमें नजर नहीं आ रहा so हम 150 की बज़ाए इसको देंगे अब 200 का margin बलके 250 कर देते हैं sorry 250 बलके 200 enough 200 से 220 करके देख लेते हैं so अभी यह बलके 230 तक गुझाईश है ठीक होगे जी अब इसमें username की बज़ाए हमने password लिखना था तो बज़ाए कि मैं आब वो string define करूँ मैं directly password लिख देता हूँ आप strings गएरा को खुझ define कर लिजगा लेकिन मसला यह है कि इसमें जो भी text लिखा जाएगा वो ऐसे show होगा लेकिन हम चाहते हैं encrypted show तो हम यहां पे एक input type input type का tag लगाएंगे android colon input type तो इसमें हम type देते हैंगे text password तो अब यह जब भी लिखेंगे वो dot dot में show हो जाएगा सो यह हो गया हमारा username भी हो गया और password भी हो गया अब नीचे हम नेक लगाना था button so हम बटन लगाते हैं जी बी यू डबल टी ओ एन बटन सो अलब दूल्लाव okay जी excuse me अब यहां बटन लगाते हैं बटन की भी हम वही प्रॉपर्टी मैक पे रेंट विड कर देंगे और हाइड उसकी रैप कॉंटेट कर देंगे तो यहां पर यह इस तरह का बटन बन गया है अगर मैं यह 55 dp को उठा के यहां पर लगा दूँ तो इससे थोड़ा सा और अच्छा लगेगा okay so अब इसमें हम क्या करेंगे हम यही वाले टैग उपर से उठा लेते हैं यह जो margin left और margin right था margin left यह था और right यह था यह पैडिंग मैं remove कर दूँका बाद में so यहां पर नीचे ओके यह मैं शिफ्ट डल से मैंने यह line remove किये अब यह line remove करने में जिस shift और डल दबारूंगा तो यह line भी remove हो जागी अब इसके अदर हम text लिख देते हैं text और text में हम लिख देते हैं जी getting start या I think so कुछ लिखा था get start यहां पर हम get start लिख देते get start तो मैंने जैसे बताया कि आप इसको string में भी define कर सकते हैं और directly भी उसकर सकते हैं पहले तो इसको top margin देते हैं top margin यह 260 dp I think it is not enough so we'll use 300 dp so अब अगर आप देखें तो यह अच्छा लग रहा है 300 के अंदर so अब हमारा काम क्या है हम यह जो get start के अंदर जो लिखा हुआ है इसको यह हमने इदर तो लिखा हुआ capitalize word किया हुआ हर वर्ड को capitalize किया हुआ है लेकिन यहां पर यह सारे upper case में आ रहे हैं तो यहां पर होता है text all caps text all caps android colon text all caps इसको false कर दें तब यह देखें get start आ गया अब इसका थुड़ा सा text size increase करना था text size तो text size को हम कर देते हैं यहां पर 20 space ओके लेकिन अब यह देखें यह थोड़ा से इधर से और इधर से margin काम है तो हम यहां पर padding use कर लेते हैं padding और इसको 10 dp देते हैं तो अब यह properly हो जाएगा visible लेकिन अभी भी अगर आपको लग रहा है कि यह छोटा है तो इसको हम 60 dp कर देते हैं ताके यह भी बड़ा बड़ा लगने लग जाए अब यह properly ठीक नज़र आ रहे हैं तो यह हमारा जो था यह design था तो इसमें आप नीचे वह आप दूसरी चीज़ने भी लगा सकते हैं टेक्स वह लेकर अगर suppose आपने लगानी हैं दूसरी हूं ओके यहां पर हमने अब लगाना है sign in to continue की बजाए यहां लिखना है don't have an account so अभी मैं लिखे देता हूं don't have an account अगर account नहीं है so इसको अब top margin हम दे रहते हैं 300 और 350 where is the top margin 350 dp so क्या बात हुई है यह उपर के चला गया margin top 350 अच्छा margin left दिया है margin restart दिया हुए but I don't think so कि इसको इस तरह का worst किसम का behavior show करना चाहिए top margin top 350 dp हाँ जी अब आगए यह बाद वकात android के अंदर कुछ issues होते हैं इस विज़े से यह show नहीं कर रहा हुता तो 380 I think enough है और margin start को हम कर देते हैं 60 dp और margin left को भी 60 चले या इसको अगर हम 100 भी कर दें तो no problem I think यह भी suitable है ने जी तो अब हमने एक और text text view लगाना है लेकर वो इधर लगाना है तो यहां पर लगाने के लिए अब क्या करेंगे अब यहां पर मैं एक id देता हूं इसको unique id id को आगे हम किसी आगले lecture में explain करेंगे further लेकर अभी just for the time being आप यह देखने के इसका tag होता है android colon id is equal to आगे double quote आगे add the rate sign plus id forward slash आगे id देते हैं आप text view है तो इसको tv लिखने text view tv stand for text view underscore don't underscore have underscore account इसमें जो जब भी आपने id देनी उसमें आपने post trophy नहीं डालना so अब अगर आपने इस तरह नहीं लिखना था आप ऐसे लिखना था आप ऐसे लिखना था है do not have have an account आता है वैसे तो have an account जो grammar के लहाँ से so अब इसके हमने साथ लगाना था तो अब क्या करेंगे मैं इसी को एक दफा कॉपी करता हूँ paste कर देता हूँ और इस id को remove कर देता हूँ और मैं यहाँ पर लगाता हूँ यहाँ से जो margin left है और right है margin left को मैं remove कर रहा हूँ और margin start को मैं remove कर रहा हूँ और मैं यहाँ पर इस line को remove करके नीचे आता हूँ और यह यह वहाँ पर लिखता हूँ to left of android to left of यह मैंने लिखा और मैंने id जो है उपर वाले id उसको pass कर दिया सो मैं यहाँ पर id को pass करता हूँ और यहाँ पर हमने लिखना है sign in sign in sign up sorry sign up मैं थरा एक दफार जस्ट डिजाइन को देख लूँ और और दन मैं आपको बताता हूँ कि क्या issue है to right of इसे ठीक की ता पता नहीं क्यों उसने right of की नहीं लिए तो इसमें क्या लिखा था sign up sign up को कठे लिखा हूँ है sign up को कठा लिखने को issue नहीं है अब एक और काम इसका color का color change है तो color हम button से ले ले लेते हैं इसका button का color कहीं दिया होगा where is the color of the button हाँ अच्छा यह by default color यह बैग्राउंड और hash sign और यहां से मैं यह color उठा लूँ ना जरा इसी को copy करते हैं और hash sign को remove करते हैं तो यह same color है वैसे इसका by default ही color set किया हूँ है और कि sign up में यह issue दे रहा है कि क्योंकि sign up हमेशा ऐसे लिखा जाता है sorry अब इसका background का color देना है इसका background का color नहीं इसका text color देना है क्योंकि यह text का सिरफ color चाहिए में so हम यह paste कर देते हैं तो इसको थोड़ा सा bold कर देते हैं यहां इसका थोड़ा सा text size भी increase कर देते है text size हम कर देते है 18 spaces और इसका style कर देते है bold text style bold नहीं जी अगर अब आप देखें तो लेकिन यह size ने थोड़ा सा issue create कर दिया इसका भी solution है लेकिन for the time being हम जो यह जो चीजें extra इनकी तरफ नहीं जाते हैं अब यह देखें यहां बिल्कुल लगा हुए तो हम क्या करेंगे तो राइट और यहां पर margin margin left लगा देंगे margin margin left तो अब यह है हमारा design जो बिल्कुल complete है अब इसको आप run भी कर सकते हैं लेकिन मैं भी आपको सिर्फ just design का overview दे रहा था यह भी जो continue यह properly लिखा हुआ है लेकिन यहां पर एक थोड़ा सा issue आ रहा है I don't think so don't have continue पूरा लिखा हुआ है यह ले अगर यह फिर भी नहीं नहीं मार रहा है तो इसका यह फिर solution तो है और अभी यह बान गया है चले अच्छी बात है so यहां से मैं यह padding खत्म कर देता हूँ क्योंकि यह नहीं चाहिए हमें लें जी अब यह design बन गया है simple सा अब आपका जो आपके जिम्हें जो काम है वो यह है कि आपने यह वाला design जो है इस तरह का बनाना है बिल्कुल यह वाला design आप बनाना है इसमें यह जो corner के उपर radius दि देते हैं तो कोई issue नहीं है otherwise मैं आपको छोटा सबल के अभी यह कर देता हूँ यह कोई इतना मुश्किल काम नहीं है यहां पर हम एक new drawable resource file बना लेते हैं इसका नाम रख देते है कस्टम कस्टमाइज की हुआ है और bg underscore btn button का background जो है ना उसको custom करना है और यहां से हम इसक shape कर देते हैं select जो इसका root element है root element भी आप बता देता हूँ क्या होता है यह जो root element है ठीक है जी तो इसके अंदर हम एक solid color देते हैं और even gradient भी इसमें use हो सकता है gradient का tag भी होता है और color और control भी से मेरे खेल में हमने paste नहीं किया था अब अगर मैं button के background पर जाऊं यह वाला background इसको उठा के मैं इदर लगा दूँ और इसमें अब मैं corner का tag यूज़ करूँगा corners और corners के अंदर radius का tag radius में 10 dp देता हूँ तो यहां पर यह दिखिए यहां से यह bend होंगे और अब यहां पर हम इसका path दे देते हैं at the rate of custom अब custom में लिखें तो खुदी वो get कर लेगा लेगा ले जब आप चेक करेंगे तो यह bend हो चुक है आप इसको मजीद भी और ज्यादा भी क्या कर सकते हैं इसका radius बढ़ा सकते हैं so यह था हमारा आज का lecture अमीद है आपने सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से understand कर लिया होगा अगर आपको कोई भी question है तो आप मेरे से बूच सकते जब आपका दिल करें मेरा यही focus होगा कि मैं ज्यादतर चीज़ों को practically explain करता जहूँ एक एक चीज़ को तो अभी भी मैंने कुछ चीज़ें ऐसी है जो abstract level पर समझाई है like dp है या sp है तो यह चीज़ें आईसा इसा आपको जैसे हम course के अंदर further process करेंगे तो आपको चीज़ यह समझाने लग जाएंगी अमीद है आपको मेरी यह काविश पसंद आई होगी अगर यह काविश पसंद आई है तो kindly आप इस channel का भी ख्याल रखें और अपना जो hard work है उसको और ज्यादा कहलें के बढ़ा दें ताके आप कम अरसे में ज्यादा ज्यादा चीज़ें सीख स रखें मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक अला आपिस्ट आप